प्यारे दर्शकों, आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel सफलता द्वारा iti_nagar की इस खास पेशकश mission exam में। आज हमारा ये lecture mission exam का तीसरे नंबर का है, जिसमें हम आज आपको कराने वाले हैं Electrical Cables And Soldering। और जिस प्रकार हमने विस्तार पूर्वक आपको lecture फर्स्ट में व्यावसायिक सुरक्षा एवं स्वास्थ्य से संबंधित और lecture टू में ट्रेड औजार से संबंधित आपको हमने MCQ type question कराए हैं जो निमी पैटर्न पर आधारित है, उसी प्रकार विस्तार पूर्वक आज हम आपको थर्ड lecture mission exam के Electrical Cables And Soldering में कराने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के हम अपना आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बत्तीस एम्पियर रेटेड केबल की धारा वहन क्षमता क्या होगी यदि इससे पुनः तार बांधने योग्य फ्यूज से सुरक्षित किया गया हो। कह रहा है कि बत्तीस एम्पियर रेटेड हमारा केबल है, कोई केबल है उस पर हमारी जो रेटेड है एम्पियर की वो है बत्तीस एम्पियर करंट रेटेड है, और पूछ रहा है कि वो वहन कितना करेगा, करंट जो वो वहन करेगा वो कितना करेगा। देखिए ये हमारी एक टेबल होती है, उसमें मेंशन होता है, वो हमें टेबल याद करनी होगी कि कौन सा कितना एम्पियर रेटेड कितना वहन करेगा, यानी कैरिंग करंट कितना करेगा। तो देखिए जो अगर हमारा होता यहाँ पे होता हमारा पंद्रह एम्पियर तो वो करता बारह एम्पियर वहन, रेटेड उसकी वैल्यू होती पंद्रह एम्पियर, वहन कितना करता, करंट कैरिंग कितना करता, वो बारह एम्पियर करता। अगर उन्नीस होता तो पंद्रह एम्पियर करता। उसी प्रकार यहाँ पे दिया है बत्तीस एम्पियर रेटेड करंट है, लेकिन पूछा है कैरिंग करंट कितना होगा, वो होगा हमारा छब्बीस एम्पियर, जो ऑप्शन सी में दिया है। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सेकंड नंबर पर, एस डब्ल्यू जी से तार का आकार मापने की प्रास क्या है। जो एस डब्ल्यू जी होता है, देखिए एक क्वेश्चन यहाँ पे डायरेक्ट ये बनता है कि जो full form of the S W G, यानी एस डब्ल्यू जी की फुल फॉर्म क्या होती है, वो होती है स्टैंडर्ड वायर गेज। इससे हम तार के आकार को मापते हैं। और पूछा है कि उसकी रेंज कितनी होती है, उसकी रेंज होती है जीरो से छत्तीस। देखिए आपकी स्क्रीन पर है जो ये डायग्राम है, ये हमारा स्टैंडर्ड वायर गेज का होता है। इससे हम जीरो से छत्तीस तक के तारों को माप ले सकते हैं, जो जीरो से छत्तीस की तारों की माप होती है वो इससे ले सकते हैं हम आसानी से। तो ये पूछा है जो इसकी रेंज है वो कितनी है, प्रास क्या है इसकी, वो है जीरो से छत्तीस। राइट आंसर बनता है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है इस तार जोड़, इस तार जोड़ का क्या नाम है। देखिए जो ये जॉइंट दिया है इसका नाम बताना है हमें। ये है हमारा Tap Joint है। Tap Joint तीन प्रकार की होती है, सामान्य Tap Joint, एक होता है हमारा Arial Tap Joint, और तीसरा होता है Knotted Tap Joint यानी गांठ युक्त Tap Joint. देखिए जो सामान्य और हमारा एरियल टाइप होता है वो लगभग समान होते हैं, लेकिन जो Knotted Tap Joint होते हैं वो उसमें गांठ आ जाती है। देखिए जो डायग्राम में आपको ये गांठ दिख रही है, यानी ये हमारा गांठ युक्त जोड़ है। तो ऑप्शन बी में जो दिया है knotted tap joint, knotted tap joint इसका राइट आंसर बन जाता है।
और Arial Tap Joint में यहाँ पे गांठ ना होती, ऐसे ही होता कुछ, और हमारा सामान्य Tap Joint भी उसमें गांठ नहीं होनी थी। ये तीन प्रकार के होते हैं Tap Joint, याद रखना है। तो यहाँ पे पूछा है गांठ Tap Joint, ठीक है, तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, गैल्वेनीकृत लोहे के लिए किस प्रकार के सोल्डरिंग फ्लक्स का उपयोग किया जाता है। देखिए गैल्वेनाइज्ड आयरन है उसकी सोल्डरिंग करनी है तो उसके लिए पूछा है जो फ्लक्स का यूज करेंगे हम कौन से फ्लक्स का यूज करेंगे। देखिए रोजिन फ्लक्स का, जस्ता क्लोराइड, साल अमोनियम या हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का। गैल्वेनाइज्ड आयरन को सोल्डरिंग करने के लिए हम हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का इस्तेमाल करते हैं फ्लक्स के रूप में। तो राइट आंसर बनता है option D. Next question five number पर है, मात्रा उत्पादन और टीनिंग कार्य हेतु कौन सी सोल्डरिंग विधि का प्रयोग किया जाता है। देखिए टीनिंग क्या होती है, टीनिंग होती है हमारी जो आपकी पीसीबी देखी होगी आपने, वो हरी सी प्लेट होती है इलेक्ट्रॉनिक्स में, इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट होती है, तो उसमें एक हरी प्लेट होती है, उसको बोलती है पीसीबी, यानी प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। तो जो उसमें कंपोनेंट होते हैं छोटे छोटे उसके घटक होते हैं, कंपोनेंट की जो सोल्डरिंग होती है उसको टीनिंग बोलते हैं। तो उसके कार्य में पूछा है कि उसके कार्य में हम कौन सी सोल्डरिंग विधि का यूज़ करते हैं, हम वहाँ पे करते हैं डीप सोल्डरिंग विधि का यूज़ करते हैं। सोल्डरिंग विधि हमने आपको बताई थी थ्योरी में, छह प्रकार की होती है। कौन कौन सी होती है, एक सोल्डरिंग आयरन के द्वारा, एक होती है हमारी बलो लैंप के द्वारा, एक होती है हमारी कढ़ाई और करछी के द्वारा, एक होती है स्वीटिंग, एक होती है हमारी सोल्डरिंग गन के द्वारा, एक होती है हमारी डीप सोल्डरिंग, ठीक है ना। तो यहाँ पे पूछा टीनिंग कार्य हेतु कौन सी सोल्डरिंग यूज करनी है, वो करनी है हमें डीप सोल्डरिंग, जो ऑप्शन ए में दिया है। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस भूमिगत केबल में एक्स से इंगित भाग का नाम क्या है। देखिए जो ये इस डायग्राम में बताना है, जो एक्स है हमारा, ये कौन सा भाग है। देखिए जो हमारा केबल बनती है उसकी संरचना कुछ इस प्रकार होती है, हम आपको बनाकर दिखा देते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पे हमारा होता है, ये हम केबल आपको बता रहे हैं, केबल हमारे कैसे संरचना होती है उसकी, वो कुछ इस प्रकार होती है। सबसे पहले हमारी यहाँ पे Core होती है, ये होती है हमारी Core. उसके बाद में यहाँ पे हम चढ़ाते हैं, ये हमारे कौन सी है, ये Core है, ये इसको बोल सकते हैं कंडक्टर, ठीक है। फिर दूसरे नंबर पर हमारा यहाँ पे आता है इंसुलेटेड पेपर। कुछ भी मतलब इंसुलेट करने के लिए हम पेपर का यूज कर सकते हैं, यानी इंसुलेशन लेयर आएगी यहाँ पे। फिर उसके बाद में हम करते हैं यहाँ पे इसको बोल देते हैं मेटालिक शीट चढ़ाना, जिसमें हम यूज करते हैं पीबी यानी लेड का यूज करते हैं। जो ये हमारी पीबी होती है, जो Metallic Sheath चढ़ाते हैं इसके ऊपर, ये हम नमी से बचाने के लिए उसको करते हैं। देख Core के बाद में हम जो इंसुलेटर चढ़ाते हैं इस पे, इंसुलेशन करते हैं इसका, वो इसलिए यूज करते हैं कि हमारा जो करंट है उससे हमें बचाव मिल सके। फिर उसके बाद में हम सीट मेटल का यूज करते हैं जो पीबी चढ़ाते हैं, जिसके हम ऊपर लेड की एक सीट चढ़ाते हैं। इसका यूज होता है हमारा नमी से बचाने के लिए अपनी केबल को। फिर उसके बाद में करते हैं हम यहाँ पे Bedding. Bedding का काम होता है हमारा, देखिए Bedding के आगे चलते हैं थोड़ा सा, यहाँ पे करते हैं हम Armouring. Armouring के बाद करते हैं यहाँ पे Serving, ठीक है ना। ये जो Bedding होता है, Bedding हमारा जूट का आवरण चढ़ाया जाता है एक, वो इसलिए चढ़ाया जाता है, ये भी हमारी देखिए Metallic Sheath है, ये भी हमारी Metallic Sheath होती है। इसका Armouring हम इसलिए करते हैं ताकि जो हमारी आंतरिक चोटें हैं उस पर जो हमारी Core है वो खराब ना हो, नष्ट ना हो आंतरिक चोटों से, तो इसलिए हम Armouring का यूज करते हैं। देखिए ये भी हमारी मेटल सीट है और ये भी हमारी मेटल सीट है। जब दो कहीं पे धातु दो मिलती है, दो धातु मिलती है, तो वहां पे उन धातुओं का क्षरण होता है, उन धातुओं का आपस में कटाव होने लगता है। तो उस कटाव को, उस क्षरण को बचाने के लिए, उस कोरोजन को बचाने के लिए यहाँ पे हम Bedding का यूज करते हैं, ठीक है। इसका उपयोग पूछ लिया जाता है, Bedding का उपयोग क्या होता है, ठीक है ना। उसका जो क्षरण होता है धातु का, वो बचाने के लिए Bedding करते हैं। Armouring हम उसकी जो चोटें होती है हमारी धातु की चोटें, उससे बचाने के लिए करते हैं। Serving का यूज हम इसलिए करते हैं जो वायुमंडलीय में हमारे नुकसान हैं, वो हजार्ड्स हैं, उनसे बचाने के लिए हम Serving करते हैं केबल को, ठीक है ना। जैसे तापमान हुआ, इनसे बचाने के लिए हम इसका Serving का यूज़ करते हैं। मुझे उम्मीद है आपको इसकी संरचना अच्छे से समझ में आ गई होगी। ये हमारा केबल होता है। तो पूछा है जो एक्स है हमारा, एक्स क्या इंगित कर रहा है हमें। देखिए सबसे पहले हमारे Core हो गई, Core के बाद में हमारा पेपर हो गया, पेपर के बाद में हमारा क्या हो गया, लेड सीट ऐसी वो हो गया, लेड के बाद में हमारा क्या है, Bedding है। तो ये जो इंगित कर रहा है ये Bedding को कर रहा है। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन ए, सिक्स का ऑप्शन ए राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the full form X L P E cable. X L P E का फुल फॉर्म पूछा है। एक्स एल पी ई का फुल फॉर्म होता है क्रॉस लिंक्ड पॉलीविनाइल एथिलीन। क्या होता है, क्रॉस लिंक्ड पॉली पॉलीएथिलीन। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन सी। देखिए क्रॉस लिंक्ड पॉलीएथिलीन दिया है, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है एट्थ नंबर पर, what is the purpose of serving layer. बताया था हमने आपको Serving लेयर का पर्पज क्या होता है, क्या होता है, वायुमंडल से जो नुकसान होते हैं उससे बचाता है। ऑप्शन ए में दिया है केबल को नमी से बचाने के लिए, देखिए केबल को नमी से बचाने के लिए हम कर रहे हैं मेटल शीट का यानी लेड शीट का यूज कर रहे हैं। ऑप्शन बी में दिया है केबल को यांत्रिक क्षति से बचाना, यांत्रिक क्षति से हमारा आर्मिंग बचाता है। धात्विक कवच को क्षरण से बचाना, धात्विक कवर को हमारा Bedding बचाता है क्षरण से। और चौथे पर दिया है आर्मिंग को वायुमंडलीय स्थिति से बचाना, जो वायुमंडल में हमारे वायुमंडल की वजह से नुकसान हो जाता है उससे बचाना। तो यही हमारा राइट है, जो Serving होता है वो वायुमंडलीय के जो क्षति है उससे बचाता है। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लूप टेस्ट में भूमिगत केबल के किस प्रकार के दोष के स्थान को ज्ञात किया जा सकता है। देखिए जो ये लूप टेस्ट दिया है ये हमारा मोरे लूप टेस्ट है। इससे हम अर्थ जो हमारा अंडरग्राउंड Cables होते हैं उसमें अर्थ फॉल्ट को हमें पहचानते हैं इसकी मदद से, और दूसरा पहचानते हैं हम शॉर्ट सर्किट को कि हमारे जो Cables है वो शॉर्ट सर्किट है या अर्थ उसमें अर्थ फॉल्ट है। तो इसमें डायग्राम में देखिए जो ये डायग्राम दिया है ये है हमारा लघु परिपथ दोष को बता रहा है। वो कैसे बता रहा है देखिए इस डायग्राम में कुछ इस प्रकार का है। देखिए यहाँ पर रेजिस्टेंस लगा है, ठीक है ना। देखिए ये डायग्राम कुछ हमारा इस प्रकार का दिया गया है। ये हमारा मोरे लूप टेस्ट है। पूछा है कि जो मोरे लूप टेस्ट है ये कौन से फॉल्ट को बता रहा है। देखिए यहाँ पे ये हमारा दूसरा कंडक्टर है और इस कंडक्टर के बीच में हम देख रहे हैं कि हमारा कोई शॉर्ट सर्किट तो नहीं है। अगर यहाँ पे होता, इस कंडक्टर के स्थान पर होता, यहाँ पे होता हमारा अर्थिंग, तो ये बताता कि ये हमारा अर्थ फॉल्ट को इंगित कर रहा है, यानी ये जो मोरे लूप टेस्ट यूज कर रहे हैं ये अर्थ अर्थ फॉल्ट को हम देखने के लिए यूज किया है। लेकिन इस डायग्राम में यहाँ पे हमें दे दिया है, यहाँ पे कंडक्टर दे दिया है, यानी हम एक और दूसरे कंडक्टर के बीच में देख रहे हैं कि हमारा कोई शॉर्ट सर्किट तो नहीं है। तो यही पूछा है कि जो ये मोरे लूप टेस्ट का डायग्राम है ये कौन सा फॉल्ट को बताता है, ये बताता है लघु परिपथ दोष को। ऑप्शन बी में शॉर्ट सर्किट फॉल्ट को ये बताता है। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया, उत्पादन संयंत्रों यानी जनरेटिंग स्टेशन में किस प्रकार की केबल बिछाने की विधि का प्रयोग किया जाता है। जनरेटिंग स्टेशन पर पूछा है, जहाँ पे पावर का जनरेशन होता है वहाँ पे हम केबल कौन सी स्थिति में बिछाएंगे, कौन से मेथड से हम बिछाते हैं। वहाँ पे बिछाते हैं हवा में रैक, यानी रैक इन एयर। हम ऐसे ही उसको हवा में बिछा देते हैं कोई क्लिप वगैरह लगा के, उसको अंडरग्राउंड नहीं करते। वो इसलिए नहीं करते कि उसको कभी भी चेंज करना पड़ सकता है, ठीक है। तो राइट आंसर बनता है option B, rack in air, यानी हवा में रैक में हम वो मेथड यूज करते हैं जहाँ पे पावर जनरेशन हो रही है, वहाँ पे हम केबल को बिछाने में। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इलेवन, तांबे के परमाणु के आबंध चक्र में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। आबंध चक्र में पूछा है, आबंध चक्र यानी वैलेंस सेल में पूछा है कि जो हमारी, देखिए हमारा नाभिक होता है, न्यूक्लियर होता है, उसके बाद ये हमारी आउटर सेल्स आती है, ये होती है हमारी आउटर मोस्ट सेल। तो सबसे जो अंदर वाली होती है इसमें होते हैं हमारे दो इलेक्ट्रॉन, दो, आठ, अट्ठारह और एक। तो ये होता है हमारा वैलेंस सेल में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या। तो इसमें पूछा है तांबे का सी यू उनतीस होता है, तो उनतीस के अनुसार हमारा ये बनकर आता है दो, आठ, अट्ठारह, एक। तो जो इसका वैलेंस सेल में उपस्थित इलेक्ट्रॉन है वो है हमारा एक। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है नियॉन लैंप में विद्युत धारा का प्रभाव क्या कहलाता है। देखिए जब हमने आपको फंडामेंटल ऑफ इलेक्ट्रिसिटी पढ़ाया था उसमें हमने बताया था आपको इलेक्ट्रिक करंट के पांच प्रभाव होते हैं। उसमें प्रभाव, तापीय प्रभाव, चुंबकीय प्रभाव, रासायनिक प्रभाव और पांचवा होता है हमारा गैस आयनीकरण प्रभाव। तो पूछा है जो हमारा नियॉन लैंप होता है उसमें कौन सा प्रभाव देखने को मिलता है, उसमें प्रभाव या फिर चुंबकीय प्रभाव या रासायनिक प्रभाव या गैस आयनीकरण प्रभाव। नियॉन लैंप में हमें देखने को मिलता है गैस आयनीकरण प्रभाव। तो राइट, राइट आंसर बनता है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन में पूछा है कुचालक प्रतिरोध की इकाई क्या है। देखिए वो चाहे कुचालक प्रतिरोध हो चाहे चालक प्रतिरोध हो, सुचालक प्रतिरोध हो, प्रतिरोध की एक ही इकाई होती है ओम। क्या होती है? ओम होती है। लेकिन जो ऑप्शन ए में हमें ओम दिया है, हमें यहाँ पे नहीं संतुष्ट होना है, हमें आगे भी ऑप्शन पढ़ने हैं, किलो ओम, मिली ओम या मेगा ओम। देखिए जो हमारा कुचालक होता है उसका अनंत प्रतिरोध जितना होगा उतना अच्छा होगा। तो यानी किलो से बड़ा मिली, मिली से बड़ा मेगा, जितना मेगा ओम होगा वो हमारा अच्छा होगा। तो यहाँ पे हम जो सटीक उत्तर बैठता है वो बैठता है हमारा मेगा ओम। कुचालक का प्रतिरोध का जो यूनिट है वो हमारी मेगा ओम होती है। राइट आंसर बनता है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कौन सा विद्युत उपकरण अधिक अतिरिक्त धारा संरक्षण है, यानी कौन सा उपकरण जो इसमें दिया है, कार्टिज फ्यूज, पुनः तार बांधने योग्य fuse, miniature circuit breaker, high rupturing क्षमता फ्यूज। ये फ्यूज दी है चार, इसमें पूछा है कि कौन सा अधिक धारा का संरक्षण कर सकता है, वो कर सकता है हमारा पुनः तार बांधने योग्य फ्यूज। जो हमारा किटकैट फ्यूज होता है, रिवाइवल रिवायरेबल फ्यूज होता है, वो हमारा अधिक धारा संरक्षण कर सकता है। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन बी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन, एल्यूमिनियम चालकों को सोल्डर करने हेतु किस प्रकार के सोल्डरिंग फ्लक्स का प्रयोग किया जाता है। पहले पूछा था गैल्वेनाइज्ड आयरन का सोल्डरिंग करनी है तो वहाँ पे फ्लक्स कौन सा यूज हुआ था, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हुआ था। यहाँ पे पूछा एल्यूमिनियम को हमें सोल्डरिंग करना है तो कौन सा यूज होगा, वहाँ पे होगा हमारा केर अल लाइट, जो ऑप्शन में बी में दिया है केर अल लाइट का वहाँ पे यूज होता है एल्यूमिनियम को सोल्डरिंग करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवनटीन सेवनटीन में पूछा है पिघले पिघले हुए सोल्डर को बार बार पिघालने से क्या प्रभाव होता है। देखिए जो सोल्डर होता है हमारा, जो सोल्डर होता है वो किससे मिलकर बना होता है? वो बना होता है हमारा एस एन टीन और पीबी से, टीन और लेड से मिलकर बना होता है। जितनी अधिक उसमें टीन की मात्रा होती है उतना उसका कम गलनांक बिंदु होता है, यानी वो उतने ही कम टेम्परेचर पर वो पिघलता है जितना अधिक उसमें टीन होगा। तो ये पूछा है कि अगर उसको हम बार बार पिघला रहे हैं तो उसमें क्या होगा? उसमें टीन का भाग कम हो जाता है, शीशे का भाग कम हो जाता है, स्लग को बनने से रोक देता है, जोड़ों पर असमान बहाव होता है। देखिए जब उसको बार बार पिघालेंगे तो उसका जो टीन का उसमें भाग है वो कम होता जाएगा। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केबल के पीवीसी कुचालक का क्या होगा यदि अत्यधिक धारा लंबे समय तक बहती रहे? देखिए जो हमारा पीवीसी आवरण है, केबल है, केबल के ऊपर आपने देखा होगा पीवीसी का एक आवरण होता है रबर का, ठीक है ना। तो उसका पूछा है उस पर क्या फर्क पड़ेगा अगर बहुत लंबे समय तक हम उसमें धारा प्रवाहित करा रही है, तो उसमें फर्क ये पड़ेगा कि जो इसका रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस वो घट जाएगा। घट क्यों जाएगा? हमें पता है जो रेजिस्टेंस होता है, रेजिस्टेंस इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होता है टेम्परेचर के, एंड टेम्परेचर बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस घटेगा, टेम्परेचर घटेगा तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा तापमान बढ़ता है जब धारा प्रवाहित होती है लंबे समय तक, तापमान बढ़ रहा है तो हमारा प्रतिरोध घट जाता है। तो ऑप्शन में देख लेते हैं, वोल्टेज पाथ बढ़ेगा, वोल्टेज ड्रॉप घटेगा, कुचालक प्रतिरोध बढ़ेगा, कुचालक प्रतिरोध घटेगा। जो इसका हमारा पीवीसी का कुचालक प्रतिरोध है वो हमारा घटेगा क्योंकि तापमान बढ़ रहा है। तो राइट आंसर बन रहा है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है 19, केबल बिछाने की कौन सी विधि संकीर्ण क्षेत्रों हेतु उपयुक्त है? संकीर्ण मतलब जहाँ पे भीड़ भाड़ का क्षेत्र है वहां पे पूछा है कि कौन सी विधि यूज करें हम अगर हमें केबल बिछाने हैं। हवा में रैक, डक्ट पाइप भवनों के साथ सीधे जमीन में। देखिए डक्ट पाइप का हम वहां पे यूज करते हैं, डक्ट पाइप मेथड का वहां पे यूज करते हैं। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है ट्वेंटी ट्वेंटी में पूछा है इस भूमिगत केबल में एक्स से इंगित भाग का नाम क्या है? देखिए एक्स से इंगित भाग का नाम पूछा है। सबसे पहले हमारा Core आ गया, Core के बाद में हमारा इंसुलेशन आ गया, इंसुलेशन के बाद में आया हमारा Metallic Sheath यानी लेड सीट। तो ये हमारा जो एक्स से इंगित कर रहा है ये हमारी लेड सीट तो इंगित कर रहा है, तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में पूछा भूमिगत केबल के किस प्रकार के दोष को ज्ञात किया जा सकता है। देखिए दोबारा ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, मूरे लूप टेस्ट वाला हमने बताया था। अगर यहाँ पे कंडक्टर है तो ये हमारा शॉर्ट सर्किट को दर्शा रहा है, अगर यहाँ पे हमारा अर्थिंग है, ये कंडक्टर नहीं है यहाँ पे, तो ये हमें किसको दर्शाता है, ये दर्शाता है हमारा भूदोष को, यानी जो हमारा अर्थ फॉल्ट है। तो यहाँ पे दर्शा रहा है लघु परिपथ दोष को, शॉर्ट सर्किट दोष को।
तो राइट आंसर बनता है option B. Next question 22 में पूछा है, भूमिगत केबल में कौन सा भाग धात्विक कवच को क्षरण से बचाता है? देखिए हमने बताया था क्षरण से हमें बचाता है Bedding, कि जो हमारी दो धातु के बीच में क्षरण होगा उससे बचाने के लिए हम Bedding का इस्तेमाल करते हैं, ये पूछा है। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन बी, Bedding का हम इस्तेमाल करते हैं दो धात्विक भागों के क्षरण से बचाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्टी ट्वेंटी थ्री, सोल्डरिंग आयरन को उपयोग न करने के समय स्टैंड में क्यों रखा जाता है? सोल्डरिंग आयरन पूछ रहा है कि हम उसको उपयोग, ये हमारा सोल्डरिंग आयरन है, अगर हम इसको उपयोग नहीं कर रहे तो हम इसको स्टैंड में क्यों रखेंगे, कारण क्या है उसका? ऑप्शन में देख लेते हैं क्या कारण दिया है। यह जलने एवं अग्नि को रोकता है, अतिरिक्त ऊष्मा को नियंत्रित करने हेतु, सोल्डरिंग प्रक्रिया का समय बचाने हेतु, संचालन को विद्युत झटके से बचाने हेतु। देखिए अगर हम इसको मान लिया हमने यहाँ पे रख दिया, अपने डेस्क पे रख दिया, तो ये हमारा गर्म होगा सोल्डरिंग, गर्म होने के कारण ये डेस्क को हमारा जला सकता है। तो मेन उद्देश्य ये होता है कि हमारा जो न ज, जलने एवं अग्नि को रोकता है अगर हम स्टैंड में रखते हैं, ये मेन इसका कार्य होता है। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन ए, यह जलने एवं अग्नि को रोकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 24 में पूछा है, जंक्शन बॉक्स में किस प्रकार के तारों के जोड़ पाए जाते हैं? जो जंक्शन बॉक्स होता है उसमें पूछा है कौन से प्रकार के उसमें जोड़ पाए जाते हैं? एरियल टैप जोड़, सीधे टैप जोड़, रेट टेल जोड़ या मैरिड जोड़। तो जो रेट टैप रेट टेल जोड़ होता है उसको Pig Tail Joint भी बोलते हैं या उसको ट्विस्ट जोड़ भी बोल सकते हैं। तो वहां पे हम ट्विस्ट जोड़ का इस्तेमाल करते हैं। ट्विस्ट जोड़ हमारा कौन सा होता है? ट्विस्ट जोड़ होता है कि हमारे दो तार हैं, मान लीजिए हमारे दो तार हैं तो इनको हम ऐसे ऐंठ देते हैं, तो जो ये ट्विस्ट हो जाते हैं ऐसे, ये हमारे बनता है ट्विस्ट जोड़। इसको पिग टेल भी बोल सकते हैं या रेट टेल भी जोड़ बोल सकते हैं। तो राइट आंसर बनता है option rat sorry option C rat tail जोड़ का हम जंक्शन बॉक्स में यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, इस जोड़ का क्या नाम है? देखिए मैरिड जोड़, स्कार्फ्ड जोड़, Western Union Joint या ब्रिटानिया टी जोड़। देखिए जो स्क्राफ्ट जोड़ होता है हमारा, स्क्राफ्ट जोड़ कुछ इस प्रकार का होता है, इसको हम इस प्रकार जोड़ते हैं, फिर तार लपेट देते हैं। फिर दिया है इसने Western Union जोड़। Western Union जोड़ हमारा कुछ इस प्रकार का होता है, ये दो तार है हमारे, तो ये हमारे ऐसे इसको ऐसे करते हैं यहाँ पे, ठीक है, आपने प्रैक्टिकल में किया होगा। और फिर आता है ब्रिटानिया टी जोड़। ब्रिटानिया टी जोड़ हमारा ये होता है, यहाँ पे एक तीसरे तार की मदद से इसको यहाँ पे लपेट देते हैं। आपके याद आ गया होगा जब आपने प्रैक्टिकल किया होगा। तो जो ये हमारा जोड़ है ये हमारा सीधा जोड़ होता है, स्ट्रेट जोड़ होता है, जिसे मैरिड जोड़ भी बोल देते हैं। इसके तीन नाम है, सीधा जोड़, मैरिड जोड़ या स्ट्रेट जोड़। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सिक्स में पूछा है what is the use of Britannia T joint. Britannia T जोड़ का क्या उपयोग है? ब्रिटानिया टी जोड़ का पूछा है क्या उपयोग होता है। ऑप्शन ए में दिया है लाइन की लंबाई को बढ़ाने के लिए, लाइन की लंबाई को बढ़ाने के लिए हम मैरिड जोड़ का यूज करते हैं, या जहाँ पे तनाव अधिक होता है वहाँ पे हम Western Union जोड़ का यूज करते हैं। आंतरिक और बाह्य वायरिंग स्थापित करना, चालक पर यांत्रिक तनाव आवश्यक नहीं, सिरोपली लाइन से सेवा जुड़ाव के लिए। देखिए हमारी कोई सिरोपली लाइन गई हुई है ऐसे, अगर हमें यहाँ से कोई अन्य शाखा जोड़नी है, अन्य तार सप्लाई जोड़नी है, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे ब्रिटानिया टी जोड़ का इस्तेमाल कर लेते हैं। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन डी, सिरोपली लाइन से सेवा जुड़ाव हेतु जोड़ना, ठीक है ना, ब्रिटानिया Tee Joint का इसने उपयोग पूछा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन में पूछा है Serving, सर्विसिंग और रिपेयरिंग कार्य के लिए किस प्रकार की सोल्डरिंग विधि प्रयोग की जाती है। सर्विसिंग और रिपेयरिंग के लिए पूछा है, पहले पूछा था उसने टीनिंग कार्य हेतु, तो वहां पे हमने डीप सोल्डरिंग का यूज किया था, लेकिन जहां पर पूछेगा सर्विसिंग और रिपेयरिंग के लिए वहां पे यूज करते हैं हम सोल्डरिंग गन के साथ सोल्डरिंग विधि, यानी सोल्डरिंग गन का वहां पे इस्तेमाल करते हैं, जो ऑप्शन सी में दिया है सोल्डरिंग गन के साथ सोल्डरिंग करना, जहाँ पे सर्विसिंग और रिपेयर का कार्य हो। तो राइट आंसर बनता है option C. Next question twenty eight में पूछा है डीप सोल्डरिंग विधि का उपयोग क्या है। डीप सोल्डरिंग विधि का हमने बताया था आपको टीनिंग के कार्य, टीनिंग का कार्य क्या होता है हमारा, पीसीबी के जो छोटे छोटे हमारे घटक होते हैं, कंपोनेंट होते हैं, उनकी सोल्डरिंग करना। ऑप्शन ए में दिया नर्म सोल्डरिंग, बी पाइपिंग और केबल सोल्डरिंग कार्य, सी में दिया है पीसीबी में छोटे भागों की सोल्डरिंग करना है, अभी बताया मैंने। तो वहीं पे हम डीप सोल्डरिंग का यूज करते हैं। जो पीसीबी बोर्ड होता है हमारा, वहाँ पे हम किसका यूज करते हैं, वहाँ पे जो छोटे छोटे भाग होते हैं उनको सोल्डरिंग करना होता है, तो वहाँ पे हम डीप सोल्डरिंग का यूज कर लेते हैं। राइट आंसर बनता है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty nine, twenty one nine में पूछा है बेल्टेड भूमिगत केबल। देख इसका नाम भी पूछ लिया जाता है कि ये जो केबल है इसका नाम क्या है, इसका नाम है बेल्टेड भूमिगत केबल में एक्स से इंगित भाग का नाम क्या है। देखिए जो एक्स है उसका नाम पूछा है क्या है, तो ये होता है हमारा लेड सीथ। क्या होता है, लेड सीथ। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा थर्टी थर्टी में पूछा कौन सा कुचालक पदार्थ भूमिगत केबल में गर्म यौगिक की तरह डाला जाता है। कुचालक पदार्थ पूछा है गर्म यौगिक की तरह। देखिए कहाँ पे डलता है हमारा गर्म यौगिक, बता देता हूँ। वैसे तो होता है हमारा वो बिटुमन, बिटुमन कंपाउंड होता है। अगर हमारा होता है कि ये हमारे केबल है, यहाँ पे, यहाँ पे अंडरग्राउंड केबल की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे हमारा कुछ जोड़ लग गया है, इस इन दो केबल में यहाँ पे जोड़ आ गया है। तो इस जोड़ को हम सुरक्षित रखने के लिए, ताकि इस पर कोई भी नुकसान ना हो, हम यहाँ पे एक बॉक्स में इसको बंद कर देते हैं। और इस बॉक्स में जो हम कंपाउंड डालते हैं वो डालते हैं हम बिटुमन का, बिटुमिनियस कंपाउंड।
ये हमारा होता है इंसुलेटर का यूज करते हैं इसका, ये हमारा अचालक की तरह यूज करते हैं और नमी का इस पर बिल्कुल भी कोई प्रभाव नहीं होता है, ठीक है ना। तो ये पूछा है कि जो हम भूमिगत केबल में यौगिक का यूज करते हैं, गर्म यौगिक का, वो कौन सा वो होता है हमारा बी टू मीनस यौगिक, यानी जो ऑप्शन सी में दिया है। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी वन में पूछा है भूमिगत केबल में Bedding का क्या उद्देश्य है। हमने बताया था Bedding का उद्देश्य होता है दो धातु के जो भाग हैं उनको क्षरण से बचाना, ठीक है ना। तो ऑप्शन ए में दिया है केबल को यांत्रिक क्षति से बचाना, नहीं, केबल को यांत्रिक क्षति से बचाने के लिए हम Armouring का यूज करते हैं। केबल को नमी से बचाने के लिए हम लेड सीथ का यूज करते हैं। Armouring को वायुमंडलीय स्थिति से बचाने के लिए हम Serving का यूज करते हैं। ऑप्शन डी में दिया है धात्विक कवच को क्षरण से बचाना, जी हाँ, धात्विक कवर को क्षरण से बचाने के लिए हम Bedding का यूज करते हैं। राइट आंसर बनता है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू में पूछा है भूमिगत केबल के किस प्रकार के दोष को ज्ञात किया जा सकता है। What test is conducted to locate the faults in UG cables. भूमिगत Cables में हम किस टेस्ट के माध्यम से दोष को पहचान सकते हैं। एक तो हम पहचानते हैं मेगर की सहायता से, दूसरा पहचानते हैं मुरे लूप टेस्ट की सहायता से, और तीसरा पहचानते हैं वर्ले लूप टेस्ट के सहायता से। अब देख लेते हैं ऑप्शन में हमें क्या दिया है। लूप टेस्ट, बाह्य growler test, breakdown voltage test, कुचालक प्रतिरोध टेस्ट। ये ऑप्शन ए लूप टेस्ट का हम यूज करते हैं अगर हमें हमारा जो भूमिगत केबल है उसमें कोई दोष की पहचान करनी है। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन ए, लूप टेस्ट हमारा ये होती है, मैंने आपको पहले बता दिया है दोनों टेस्ट के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री, पूछा है यदि एक, एक चालक को सात बटा सात एक पॉइंट चार है, तो पूछा है इसमें जो एक पॉइंट चार है वो किस चीज को इंगित कर रहा है। देखिए जो ये सात है, सात बता रहा है कि हमारा कोई केबल है उसमें सात Core है, सात तो Core की संख्या को इंगित कर रहा है, लेकिन जो वन पॉइंट फोर जीरो है ये हमारा प्रत्येक Core के व्यास को इंगित कर रहा है। क्या कर रहा है? प्रत्येक Core के व्यास के, यानी सात Core है तो प्रत्येक Core का व्यास कितना है? वन पॉइंट फोर जीरो। तो जो ऑप्शन डी प्रत्येक चालक का व्यास ये इंगित करता है, तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा थर्टी फोर, इसमें पूछा है एल्यूमिनियम चालक की चालकता का क्या मान है। देखिए जो एल्यूमिनियम की चालकता होती, चालक हो, एल्यूमिनियम चालक है उसकी चालकता का मान पूछा है, वो होता है पैंतीस मोह अपॉन मीटर। कितना होता है? पैंतीस मोह अपॉन मीटर। ये याद करने का डाटा है आपका। थर्टी फाइव नेक्स्ट क्वेश्चन है केबल की अधिक अतिरिक्त धारा सुरक्षा के लिए धारा रेटिंग कारक क्या है। देखिए धारा रेटिंग फैक्टर पूछा है, ठीक है ना, तो वो कौन सा होता है, वो होता है 0.81। कितना होता है, 0.81। याद रखना है, अधिक अतिरिक्त धारा सुरक्षा के लिए धारा रेटिंग फैक्टर पूछा है 0.81। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 36 में पूछा भूमिगत केबल में उदासीन चालक का आकार फेज चालक की तुलना में कितना होता है। कोई हमारा <clears throat> भूमिगत केबल है उसमें पूछा है, एक बार इसको रफ कर लेता हूं। तो जो भूमिगत केबल होता है हमारा, मान लीजिए हमारा केबल का अनुप्रस्थ कटाक्ष है, तो पूछा है कि थ्री फेज है, तो जो चौथी होगी वो उसका आकार पूछा है फेज की, फेज के प्रति कितना होगा, तो वो होगा हमारा फेज चालक के आधा हो जाएगा। जितना इसका है साइज उसका आधा हमारा उदासीन होगा। ये हमारा फेज वन, ये फेज टू, ये हो गया हमारा फेज थ्री और ये हमारा न्यूट्रल। तो इसका आकार पूछा है फेज की तुलना में कितना होगा, फेज की तुलना में आधा होता है। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन बी, फेज चालक से आधा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सेवन, 37 में पूछा है कि इस औजार का क्या नाम है। देखिए इस औजार का नाम बताना है, ऑप्शन देख लेते हैं। कटिंग प्लायर तो ये है नहीं, वायर स्ट्रिपर भी नहीं है, ये क्रिपिंग टूल है, ये होता है हमारा क्रिपिंग टूल, ठीक है ना। राइट आंसर बनता है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 39, माइक्रोमीटर का पाठ्यांक क्या है। ये जूम कर देता हूँ, बताइए इस माइक्रोमीटर का पाठ्यांक क्या है। इस माइक्रोमीटर का देखिए पाठ्यांक, पहले इसकी जो मेन स्केल है वो देखते हैं, वो है हमारी four point four point five zero और जो ये दूसरी हमारी दूसरी स्केल है वो हमारी कितनी है, पॉइंट जीरो फाइव। अब इनका जोड़ करेंगे तो कितना हो जाएगा, four point five five M M, ठीक है ना। तो इसका जो पाठ्यांक है ये है four point five five M. तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 40, पूछा है वाहनों की बॉडी के सुधार हेतु सोल्डरिंग कौन सी विधि प्रयोग की जाती है। इसमें पूछा है कि जो वाहनों की है, हमारे व्हीकल्स बॉडी है, उनकी मरम्मत के लिए कौन सी सोल्डरिंग यूज की जाती है, वो की जाती है हमारी जवाला के साथ सोल्डरिंग, जो ऑप्शन बी में दिया है जवाला के साथ सोल्डरिंग। डीप सोल्डरिंग हमने बताया था जहाँ पे पीसीबी बोर्ड की हमें सोल्डरिंग करनी होती है, और सोल्डरिंग आयरन का हम यूज़ भी गन का वहाँ पे यूज़ करते हैं हम, जो सोल्डरिंग गन होती है उसका यूज़ हमने बताया था, अभी पीछे क्वेश्चन आया था, जहाँ पे हमें सर्विसिंग करनी हो, किसी चीज़ की मरम्मत करनी हो। तो यहाँ पे पूछा है कि बॉडी, व्हीकल बॉडी की मरम्मत करनी है तो हम करते हैं जवाला के साथ सोल्डरिंग का यूज़। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 41, गुथे हुए चालक को ठोस चालक की तुलना में क्या लाभ है। जो हमारा स्टैंडर्ड चालक होता है, कंडक्टर होता है, उसका लाभ पूछा है कठोर जो हार्ड चालक है उसकी अपेक्षा। तो जो हमारा गुथा हुआ होता है वो हमारा अधिक लचीला होता है अपेक्षा किसके, जो हमारा कठोर चालक होता है। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन बी, अधिक लचीला होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन 42 में पूछा है 16 एम्पियर केबल की धारा क्षमता क्या है यदि यह अधिक अतिरिक्त धारा सुरक्षा द्वारा संरक्षित। देखिए जो सबसे पहला क्वेश्चन आया था हमारा, उसमें पूछा था 32 एम्पियर रेटेड हमारा केबल है और करंट कैरिंग पूछा था कितना करेगा। तो यही क्वेश्चन है कि 16 एम्पियर रेटेड हमारा है तो करंट कैरिंग कितना करेगा, वो करेगा हमारा 13 एम्पियर का। ये आपको लिस्ट याद करनी होगी, टेबल होती है इसकी। तो यहाँ पे राइट आंसर बनता है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 43, 43 में पूछा है बिजली की मात्रा की इकाई क्या है। देखिए इलेक्ट्रिसिटी की पूछी है, क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी की क्वांटिटी पूछे। पहले बता देता हूं आपको इलेक्ट्रिसिटी होता क्या है, विद्युत क्या होता है। किसी आवेश यानी क्यों का एक स्थान से दूसरे स्थान तक का प्रवाह हमारा क्या कहलाता है, इलेक्ट्रिसिटी कहलाता है, यानी विद्युत कहलाता है। तो पूछा है जो ये क्यों है, जो आवेश है, इसका हमारा यूनिट क्या होती है, मात्रक क्या होती है, वो होती है हमारी कुलाम। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है 44 में पूछा सोल्डरिंग विधि का क्या नाम है। देखिए जो ये सोल्डरिंग दी है, पूछा है, इसका नाम पूछा है, ये हमारा सोल्डरिंग आयरन होता है। दूसरा नाम इसको ये भी बोल सकते हैं soldering iron with temperature controller, यानी तापमान नियंत्रण के साथ हमारा सोल्डरिंग आयरन है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं दिया है कुछ, केवल सोल्डरिंग आयरन दिया है ऑप्शन बी में। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन 45 में पूछा है विद्युत वाहक बल ज्ञात करने हेतु किस सूत्र का उपयोग करते हैं। देखिए ये हमारा सर्किट है कोई, यहाँ पे रेजिस्टेंस लगा है, यहाँ पे वोल्टेज हमारी, ठीक है ना, ये वोल्टेज, ये आर, ठीक। तो पूछा है हमें ईएमएफ निकालना है, तो इसका फॉर्मूला क्या होगा। एक तो हमारा फॉर्मूला होता है इसका, जो हमारा इसमें वोल्टेज डिफरेंस है, पोटेंशियल डिफरेंस है, potential difference plus potential difference क्या होता है, मान लिया यहाँ पे 10 है, यहाँ पे 8 हो गया, यहाँ पे हमने नापा है तो 8 हो गया, तो जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा 10 माइनस आठ यानी 2 वोल्टेज हमारा पोटेंशियल डिफरेंस है। फिर दूसरा हम ऐड करेंगे इसमें जो यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप हुई है, तो प्लस वोल्टेज ड्रॉप, ठीक है ना। तो potential difference plus voltage drop, potential difference मान लिया 2 वोल्ट है, प्लस वोल्टेज ड्रॉप हमारा तीन वोल्ट हो गया, तो यानी जो टोटल हमारा ईएमएफ आ गया वो हम आ गया हमारा 5 वोल्ट। ये उदाहरण लिया था मैंने, इसमें केवल फॉर्मूला पूछा है ईएमएफ ज्ञात करने का फॉर्मूला, वो होता है potential difference plus voltage drop, ठीक है ना। राइट आंसर बनता है इसमें ऑप्शन बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन 46 में पूछा है केबल की पास की अतिरिक्त धारा सुरक्षा के लिए धारा रेटिंग कारक क्या होता है। पास की पूछा है, धारा रेटिंग फैक्टर पूछा है, वो होता है हमारा 1.23, ठीक है ना, कितना होता है 1.23। अगर पूछता अत्यधिक तो वो हो जाता हमारा point zero one, sorry point eight one. तो यहाँ पे राइट आंसर है option C 1.23। Next question हमारा 47 में पूछा है कि ठोस चालक की गुथे हुए चालक की तुलना में क्या हानि है। पहले पूछा था जो गुथा हुआ चालक है उसका क्या लाभ है तुलना में किसकी, ठोस चालक की। यहाँ पे पूछा है ठोस चालक का क्या नुकसान है, तुलना किसकी करनी है, गुथे हुए चालक से। तो जो ठोस चालक होता है वो हमारा कम लचीला होता है, उसमें कम लचीलापन होता है। तो ऑप्शन ए में कम कठोरता, कम लचीलापन, कम गलनांक, कम यांत्रिक शक्ति। तो कम लचीलापन होता है अपेक्षा हमारे जो गुथा हुआ चालक होता है उसकी अपेक्षा कठोर चालक में, ठोस चालक में। तो राइट आंसर बनता है option B. Next question 48 में पूछा है सोल्डरिंग विधि का नाम क्या है। ये जो सोल्डरिंग विधि है इसका नाम बताना है। ये हमारी होती है सोल्डरिंग गन के साथ सोल्डरिंग करना, ऑप्शन सी में दिया है, ये हमारी सोल्डरिंग गन है। राइट आंसर बनता है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 49 में पूछा सोल्डरिंग में ठंडे सोल्डर दोष का क्या कारण है। देखिए जो सोल्डर है हमारा वो ठंडा हो रहा है हमारा, तो उसका कारण पूछा है, उस दोष का कारण पूछा है वो क्या होता है हमारा। उस दोष का ये कारण होता है कि उसे अपर्याप्त मात्रा में ऊष्मा नहीं मिल पाती। जब अपर्याप्त मात्रा में ऊष्मा नहीं मिल पाती तभी तो वो बार बार ठंडा होता है। ऑप्शन ए में दिया अत्यधिक ऊष्मन, अगर उसे अत्यधिक ऊष्मन मिलेगी तो ठंडा थोड़ा होगा, वो तो गर्म होगा। और भी सी में दिया है सोल्डर का गलत प्रयोग, उच्च वाट सोल्डरिंग आयरन नहीं, जो उसे अपर्याप्त ऊष्मा न मिलने के कारण वो बार बार ठंडा हो जाता है। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी फिफ्टी में पूछा है क्या होता है यदि वोल्ट मीटर को एमीटर की तरह जोड़ दिया जाए। कहता है कि अगर मैं किसी सर्किट में, ये सर्किट हमारा कोई वोल्ट मीटर हमेशा हमारा समांतर में जुड़ता है, लेकिन कहता है मैं इसको समांतर में नहीं जोड़ता, मैं इसको एमीटर की तरह जोड़ता हूँ, यानी वो हमारा श्रेणी में जुड़ता है। तो ये अगर कहता है यहाँ पे जोड़ दूं मैं इसको समांतर की बजाय श्रेणी में जोड़ दूं तो क्या फर्क पड़ेगा, उस पर फर्क केवल ये पड़ेगा वो कम पाठ्यांक दर्शाएगा, कम रीडिंग दर्शाएगा और कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 51, 51 में पूछा है अधिक अतिरिक्त धारा सुरक्षा हेतु क्या उदाहरण है, किसका यूज करते हैं ये बोल सकते हैं हम। ऑप्शन ए एमसीबी यानी miniature circuit breaker, B MCCB moulded case circuit breaker, C HRC fuse यानी हाई रैप्चरिंग कैपेसिटी फ्यूज, या डी रिवायरेबल टाइप फ्यूज, यानी पुनः तार बांधने योग्य फ्यूज। इसी जो हमारा पुनः तार बांधने योग्य फ्यूज होता है इसी का हम यूज करते हैं अधिक अतिरिक्त धारा सुरक्षा के लिए। और ये हमारा सस्ता भी होता है, किटकैट आपने फ्यूज देखा ही होगा, और आसान भी होता है। इसका हम आसानी से वायर चेंज करके एक नया फ्यूज की तरह इसको यूज कर सकते हैं। तो राइट आंसर बनता है option D. Next question 52, आज इस लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन है। पूछा विस्तार लाइनों के लिए कौन सा कंडक्टर उपयोग होता है, यानी जो हमारी डिस्ट्रीब्यूशन लाइन होती है उनके लिए पूछा है कौन सा कंडक्टर यूज होता है। आपने देखा होगा जितनी भी आपने ओवरहेड लाइंस देखी होगी वहाँ पे कौन सा यूज तार होता है, एक नंगा चालक हमारा यूज होता है, यानी बेयर कंडक्टर उसको इंग्लिश में बोलते हैं और हिंदी में नंगा चालक उसको बोलते हैं। ऑप्शन में दिया इंसुलेटेड कंडक्टर्स। इंसुलेटेड कंडक्टर्स आपने कहीं देखे नहीं होगा। इंसुलेटेड कंडक्टर्स अगर हम यूज भी करें, केबल का यूज करें, इंसुलेटेड कंडक्टर हमारे Cables होते हैं, अगर हम Cables का यूज करें तो Cables का यूज करने में हमें अधिक व्यय, अधिक खर्च करना पड़ता है और हानियाँ भी हमें अधिक होती है, पावर लॉसेस भी होते हैं, तो उसका इसलिए यूज नहीं करते हैं। Insulated solid conductor no, bare conductor बताया मैंने, नंगा चालक का हम यूज करते हैं और, और हमारा सस्ता भी पड़ जाता है वो, इसलिए यूज करते हैं। तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन सी। तो प्यारे दर्शकों, मुझे उम्मीद है आपको आज का जो ये mission exam का जीरो थ्री हमारा लेक्चर था Electrical Cables And Soldering का, उसमें हमने आज आपको 52 क्वेश्चंस कराए हैं और मुझे उम्मीद है आपको ये पसंद आए होंगे और एक एक क्वेश्चन आपका अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अगर आपका कोई भी फिर भी कोई डाउट रह गया है तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम आपका जवाब नेक्स्ट वीडियो में दे देंगे। तो अगर आपको आज का सेशन पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों का ज्ञानवर्धन करने के लिए वीडियो को शेयर करें और ऐसे ही mission exam पाने के लिए और अच्छी अच्छी नॉलेज पाने के लिए, अच्छे अच्छे एमसीक्यूज पाने के लिए, अच्छे अच्छे लेक्चर्स पाने के लिए iti_nagar को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट mission exam के फोर्थ लेक्चर में, जिसमें हम लेकर आ रहे हैं डीसी परिपथ से संबंधित बहुत अच्छे एमसीक्यू क्वेश्चंस। ठीक है, तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।